अदिक्षान्ग मेरा ये स्वबग्ग है कि मैंने रेनुजा के राजा नाम की फिल्म बने यह फिल्म की सूटिंग के दौरान जैसा मैंने कभी सोचा नहीं था कि फिल्म सूट के वक्त पे या प्रोडक्शन के वक्त पे इस टाइब की भी समस्या इसामने आ सकती है और जो जो समस्या इसामना आई उन समस्याओं को देखके पहले तुम्हें घबरा जाता था क्या मौलूम इसकी वज़े से फिल्म पूरी हो पाएगी या नहीं पाएगी या और को भी प्रब्लम सा आजाएगी लेकिन मैं सब यह सोचते ही था इतने में वह समस्या सौल हो जाती थी इसको मैं बाबा का चमतकारी कहूंगा इसको मैं बाबा का आशिरवादी कहूंगा एक बार तो ऐसा हुआ कि मुझे मैं पूरी युनीत को लेके बाबा रामदेवरा और रामदेवरा और रनुजा में पहुंचा और वहां जाके वहां की भीषण गर्मी को देखते हुए जो हमारे आटिस्त थे जो होटल एसी होटल में अपना आपको अस्याज मसूश कर रहे थे डेजर्ट के अंदर और बाबा के दाम में जा इतनी गर्मी होगी अपना लेकिन देखता हूँ रात को भेंकर बारिश वी और दिन भर बादल चाहे रहे ऐसा लगाई नहीं कि हम कोई डेजर्ट में घड़े है ऐसा आवास हो रहा था कि जैसे हम किसी बादियों में आ गये है और बादियों की ही फिलिंग्स के साथ में जो दो दिन का काम था वो हमा एक दिन में कंप्लीट हो गया यह बाबा का ही आशिरवाद है